कानूनी व्यवस्था को पूरी तरह तरीके से बदल देने की एक कोशिश इंडियन गवर्नमेंट ने की है, इसलिए तीन नए कानून इंट्रोड्यूस किए हैं। अब उन्हीं तीन नए कानून के बारे में आज हम आपको थोड़ा सा एक विस्तार में बताने की कोशिश करेंगे और आपको थोड़े समझाने की भी कोशिश करेंगे कि बेसिक डिफरेंस क्या आया है, उन, उनके आ जाने से क्या बदल गया है और हम और आप जैसे लोग जो चीजों को बहुत अच्छे से नहीं समझ पाते हैं, कानूनी टर्म्स को नहीं समझ पाते हैं, उन लोगों के लिए सिंप्लीफाई करेंगे आज के राउंडअप में। नमस्कार, जय जौहर, मेरा नाम सुमी केवल पटेल है और आज हमारे साथ जुड़ रहे हैं आरके विग, आरके विज सर और इनफैक्ट पूर्व DGP है ये छत्तीसगढ़ के, और इसलिए छत्तीसगढ़ के कॉन्टेक्स्ट में भी हम चीजों को समझने की कोशिश करेंगे क्योंकि जम्मू कश्मीर के लिए चीजें अलग होती हैं, छत्तीसगढ़ के लिए भी चीजें अलग होती हैं। यहाँ पर दो ऐसे चैलेंजेस हैं इन दो स्टेट्स में जो पूरे देश जिससे कहीं ना कहीं ग्रसित है और इसलिए ये तीन कानून उन दो कॉन्टेक्स्ट में किस तरह से हेल्प करें करेंगे, इसके लिए भी हम इसी चर्चा में हम उस चीज को भी इंक्लूड करेंगे। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है chhattisgarh tak पर। सर, सबसे पहले तो मैं एक इंट्रोडक्शन देना चाहूंगी कि ये तीन नए कानून एक्चुअली है क्या, इन्हें शॉर्ट फॉर्म से बताया जा रहा है, लेकिन काफी अगर हम कोशिश करें इसको बताने की तो एक जो एक मैं एक आर्टिकल का एक सहारा ले रही हूं और यहां पर मैं आपको बताना चाहती हूं कि Bharatiya Nyaya Sanhita Indian Penal Code को रिप्लेस करता है। ये 163 year old Indian Penal Code को रिप्लेस करता है और इनफैक्ट भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता रिप्लेस करता है क्रिमिनल प्रोसीजर कोड को, जिसको हम सीआरपीसी भी कहते थे, और ये 126 पुरानी व्यवस्था थी। और Bhartiya Sakshya Adhiniyam रिप्लेस करता है 151 year old Indian Evidence Act को। तो ये जो जितनी भी व्यवस्थाएं हैं ये 100 साल से ऊपर पुरानी व्यवस्थाएं हैं और इनको रिप्लेस किया गया है। क्या इनको सिर्फ इंडियनाइज करके छोड़ दिया गया है या सच में कोई डिफरेंस लाया गया है? इसी का जवाब अब आज हमें आरके विज सर देंगे। सर, ये जो व्यवस्थाएं लाई गई हैं, सबसे पहले तो सर मैं आपको आपसे ये डिमांड करूंगी कि सर आप हमें ये बता दें कि चार बेसिक पॉइंटर्स में हमें ये बता दिया जाए कि बेसिक डिफरेंस क्या आ गया है, क्या व्यवस्था में सच में कोई बहुत बड़े चेंजेस आ, आ गए हैं इन तीन कानूनों के आ जाने से, या व्यवस्था बिल्कुल वही रहती है बस इंडियनाइज करके छोड़ दिया गया है?
नहीं, कुछ तो प्रोग्रेसिव इसके अंदर चेंजेस हैं।
हम्म।
मैं आपको बताता हूँ, जैसे आईपीसी की बात है जो अभी भारतीय न्याय संहिता के रूप में जाना जाएगा, कुछ ऑफेंसेस उसमें इंट्रोड्यूस किए गए हैं।
जी। जी।
जैसे इंट्रोड्यूस हो सकता है पूरी रूप से वो फ्रेश फ्रेशली इंट्रोड्यूस ना हो, लेकिन नेशनल लेवल पर डेफिनेटली है।
जी। जी।
यूएपीए में ऑलरेडी टेररिस्ट एक्ट जो है वो डिफाइंड है, जो जनरली माओइस्ट की परिप्रेक्ष्य में हम उपयोग करते हैं, तो उसको वहां इंपोर्ट करके अब वो उसको BNS का हिस्सा बनाया गया।
बिल्कुल। जी। हाँ।
तो टेररिस्ट एक्ट जो है वो इसके अंदर डिफाइंड है।
जी।
हालांकि कुछ कैविएट है कि पुलिस अधीक्षक जो है वो डिसाइड करेगा कि उसमें यूएपीए में अपराध पंजीबद्ध करना है या उस पर्टिकुलर BNS के अंदर करना है, तो वो फैक्टर्स उनको कुछ ध्यान में रखने होंगे।
जी। जी।
तो ये नया है एज फार एज BNS is concern.
जी।
उसके बाद एक ऑर्गेनाइज क्राइम है, आपको मालूम होगा कि महाराष्ट्र में मोकोको अधिनियम है already, Maharashtra control of organised crime act है जो दिल्ली में भी लागू है, तो उसको पैन इंडिया पे आप कह सकते हैं कि लागू कर दिया गया है।
जी। जी।
तो वो अब क्योंकि BNS का हिस्सा है, तो ऑर्गेनाइज क्राइम उसमें बेसिकली जो गंभीर अपराध हैं अब वो उसमें कैटेगराइज किए गए हैं, जिसके अंदर you know material benefit के लिए दो से ज़्यादा लोग जो ऑर्गेनाइज ढंग से और इंटिमिडेट करके कोई ना कोई अपराध करते हैं, तो उसके इंग्रेडिएंट्स बड़े क्लियर हैं, लेकिन ऑर्गेनाइज्ड है, उसके अंदर कंटिन्यूस अपराध होना चाहिए, अर्थात पिछले दस साल में दो बार चार्जशीट होना चाहिए, तो कुछ शर्तें हैं उसके अंदर।
हाँ।
तो ये तीन अपराध मुझे लगता है और एक पेटी ऑर्गेनाइज्ड क्राइम है, ये तीन चार अपराध हैं जो इसके अंदर इंट्रोड्यूस किए गए हैं, नए हैं।
हाँ। जी।
एक पेनल्टी के रूप में कम्युनिटी सर्विसिंग आप कह सकते हैं कि वो एक नया ये वेस्टर्न कंट्रीज में उपयोग किया जाता था, वो इसमें इंट्रोड्यूस किया गया।
जी।
हालांकि उसकी डिटेल्स नहीं दी गई हैं कि किस प्रकार से कम्युनिटी सर्विस कराई जाएंगी, मे बी ग्रेजुअली इस समय के साथ इवोल्व होगा, उसका जूरिस्प्रूडेंस भी इवोल्व होगा, लेकिन कुछ अपराधों में है।
जी।
लेकिन जहां तक मुझे लगता है एक को छोड़कर टोटल सिक्स ऑफेंसेस में उसका मेंशन किया हुआ है, पांच ऑफेंसेस जो हैं वो नॉन कॉग्निजेबल हैं, तो बहुत ज़्यादा उपयोग नहीं होगा क्योंकि वो कॉग्निजेबल ऑफेंस होता तो ज़्यादा उपयोग होता, तो मात्र एक ऑफेंस है वो भी कम उपयोग में आता है।
जी। हम्म हम्म हम्म।
तो कुछ ऑफेंसेस हैं जिसके अंदर पनिशमेंट बढ़ाई गई है, कुछ ऑफेंसेस हैं जिसमें मिनिमम पनिशमेंट ऐड की गई है, कुछ अपराध हैं जिसके अंदर जो फाइन है वो बढ़ाया गया है, किसमें मिनिमम तय किया गया है।
हम्म हम्म। जी।
ये कुछ ऐसे चेंजेस हैं जो कई अपराधों में रहे, पर मेजर चेंजेस जो मैंने बोला जैसे आपको, तो वो इसी प्रकार के हैं कि कुछ इंट्रोड्यूस किए गए हैं और कुछ जो सुप्रीम कोर्ट ने अनकॉन्स्टिट्यूशनल कहे थे, जैसे अडल्ट्री है उसको हटा दिया गया है, जैसे 377 था अननेचुरल सेक्सुअल इंटरकोर्स, उसको हटा दिया गया है, अटेम्प्ट टू सुसाइड को उसको डाइल्यूट किया गया, मतलब वो अब उसको नाप के बराबर कर दिया गया और उसको नॉन कॉग्निजेबल बना दिया गया कि अगर कोई अपनी लॉफुल पावर इस्तेमाल कर रहा है तो उसको रोकने के लिए कोई धमकी देता है तो तभी अपराध पंजीबद्ध होगा, तो अदरवाइज वो भी लगभग अंडू कर दिया गया है।
जी। हम्म। हम्म। बिल्कुल। जी।
तो कई अपराधों को थोड़ा सा कम किया गया है, ये बात सही है, और लेकिन कुछ नए उसमें इंट्रोड्यूस किए। ये तो आईपीसी के कुछ चेंजेस हैं।
जी।
जहां तक सीआरपीसी की बात है, उसके अंदर मुझे लगता है जो मेजर चेंज है वो है एविडेंस के प्रकार को, लाइक you know photography और वीडियोग्राफी पहले ऑप्शन ज़्यादा थी, ऐसा नहीं है कि बहुत ही एकदम से नया कॉन्सेप्ट है, पहले भी उसका उल्लेख था उसके अंदर, लेकिन अभी कई जगह जहां तक पर्टिकुलरली जो सर्च एंड सीजर्स हैं, जहां थोड़ा ट्रांसपेरेंसी की मुझे लगता है कहीं कमी महसूस की जाती है कि क्या सीज किया गया, सर्च कैसे किया गया है, तो उसमें ट्रांसपेरेंसी बढ़ाने के लिए और जो पुलिस की जो क्रेडिबिलिटी है मुझे लगता है वो भी इससे काफी बढ़ेगी।
हम्म हम्म।
तो वो सर्च एंड सीजर के प्रोसेसेस हैं या मौके पे जो सीन ऑफ क्राइम पे क्या सीज किया वो भी उसी का लगभग प्रवृत्ति वही है, इसको मैंडेटरी किया गया है।
जी।
तो इसमें मुझे लगता है पुलिस को थोड़ा सा ग्रेजुअली जो है, हालांकि इसमें ई साक्ष्य एक ऐप भी बनाया गया है, इंट्रोड्यूस किया गया है वो, और पुलिस को धीरे धीरे इसमें परिपक्वता लानी होगी।
जी।
दूसरा, इसके अंदर जो फोरेंसिक का यूज़ वो ज़्यादा से ज़्यादा हो, कि अगर कोई गंभीर अपराध है, सात साल से ज़्यादा का कोई अपराध है, तो वो एक्सपर्ट का मौके पर पहुंचना ज़रूरी होगा।
हम्म।
तो वो प्रावधान अच्छा है, लेकिन उसके लिए उसके पीछे रिसोर्सेज होना ज़रूरी है कि वो जिले लेवल पर मुझे लगता है आपको मोबाइल लैब्स होनी जो पड़ेंगी, एक्सपर्ट्स की संख्या बढ़ानी पड़ेगी, आपके हेडक्वार्टर में जांच की रिपोर्ट जल्दी आए वो बढ़ानी पड़ेगी।
जी जी। जी।
तो इसका उपयोग थोड़ा सा, परंतु कम से कम एक शुरुआत है कि इसका बेहतर उपयोग करके कन्विक्शन की ओर कैसे ज़्यादा बढ़ा जाए, एक ये बदलाव भी मुझे बेहतर लगता है। इसमें एक बदलाव और आया है कि जो मेडिकल रिपोर्ट्स हमको मिलती थी वो कई बार विलंब हो जाता था, तो वो अब उसके अंदर एक टाइम बाउंड किया है कि विद इन सेवन डेज वो वो डॉक्टर्स को जो है, जो एमएलसी करते हैं वो उनको देनी पड़ेगी, वो मजिस्ट्रेट को फॉरवर्ड करेंगे तत्काल, आईओ को देनी पड़ेगी।
विलंब हो जाती थी जी बिल्कुल। हम्म। हाँ। दे देनी है।
तो वो कहीं ना कहीं मुझे लगता है एक बेहतर। दूसरा कुछ प्रावधान है गिरफ्तारी के जो हैं, उसके अंदर अगर छोटे अपराध हैं, तीन साल से छोटे अपराध हैं, तो उसके अंदर वो डीवाईएसपी है, उसकी अगर वो अपराधी जो है ज़्यादा उम्र का है या इन्फॉर्म है तो उसकी परमिशन की ज़रूरत पड़ेगी। ये प्रावधान भी मुझे लगता है कुछ न कुछ बेटर है कि हर व्यक्ति बूढ़े आदमी को थाने पर गिरफ्तारी के लिए अनिवार्य नहीं होगा, नहीं जाना पड़ेगा।
नहीं जाना पड़ेगा हाँ।
कहीं ना कहीं उसमें थोड़ा रिलैक्सेशन दिया है। रिमांड पे मुझे लगता है काफ़ी इसका विरोध हुआ है कई कई सेक्शंस में।
जी।
तो उसके अंदर मैं बताता हूँ कि एक्चुअली जो रिमांड है, पुलिस रिमांड, वो 60 टू 90 डेज नहीं बढ़ाया गया है। वो प्रावधान ऐसा है कि जो इन्वेस्टिगेशन के पहले इनिशियल जो 40 टू 60 डेज हैं उसके अंदर 15 डेज तक दिया जा सकता है। अर्थात नेचुरली तो बाकी बचे हुए में उसके लिए एडिक्वेट ग्राउंड होने चाहिए और वो जुडिशरी उसको देखेगी, मजिस्ट्रेट देखेंगे, तो उसके अंदर कैविएट है।
हाँ हाँ हाँ।
ये सही है कि 15 दिन से ज़्यादा दिया जा सकता है, लेकिन वो 60 और 90 डेज हो जाएगा ऐसा भी नहीं है, क्योंकि वो क्लियर है कि पहले 40-60 डेज में it will be maximum of 15 days, तो वो उतना एक्सटेंड नहीं होगा।
हाँ हाँ। fifteen days ठीक है। जी।
लेकिन ये कभी कभार ऐसा होता है हीनियस ऑफेंसेस में कि कोई नए ऐसे फैक्ट्स आ जाते हैं, नए ग्राउंड जैसे आते हैं, इसके लिए फिर से पूछताछ करना जरूरी हो जाता है। तो मुझे लगता है वो उतने तक ही रिस्ट्रिक्टेड रहेगा, तो इसके दुरुपयोग की ज़्यादा मुझे संभावना नज़र नहीं आती है। तो ये कुछ मेजर चेंजेस हैं जहाँ तक पुलिस का है। और एक प्रावधान जो जिसका अच्छा रिजल्ट आना चाहिए वो ये है, ई एफ I R है और दूसरा जीरो एफ I R का है।
zero F I R जी जी।
ये एफ I R के उसके अंदर जहाँ तक मुझे मेरा अनुभव ये बोलता है कि जीरो एफ I R पे पहले मनाही नहीं थी और ऐसा स्पष्ट प्रावधान है।
नहीं थी जी।
सीआरपीसी में पहले कि कोई भी कोर्ट इस बात पे पुलिस की इन्वेस्टिगेशन क्वेश्चन नहीं करेगी कि उन्होंने वो आउट ऑफ जुरिडिक्शन काम किया है। तो ये इनडायरेक्ट प्रावधान था, इस प्रावधान को डायरेक्ट कर दिया गया है। आप ऐसा कह सकते हैं कि अब जो है वो कोई भी व्यक्ति उस प्रावधान के साथ थाने पहुंच सकता है कि ये आपको अपराध पंजीबद्ध करना होगा और विक्टिम को इधर उधर थानों में नहीं भटकना होगा।
जी जी। घुमाया नहीं जाएगा।
अगर कुछ डाउट भी होगा, हालांकि ये भी मैं जानता हूं कि सही विवेचना उसी थाने में होती है जहां का वो प्रकरण होता है, तो वो जल्दी से फिर जो संबंधित थाना है वो उसको आ, दूसरे थाने को कंसर्न पुलिस स्टेशन को रेफर करेगा।
बिल्कुल
लेकिन जीरो एफआईआर का मतलब कि अगर कोई तत्काल मेडिकल करने की जरूरत है या कोई ऐसा एविडेंस है जो which can be lost, you know which may be lost, तो उसको कम से कम वो सीज करके वो कंसर्न पुलिस स्टेशन को भेज सकते हैं।
correct,
तो उसमें कहीं ना कहीं थोड़ी राहत जो विक्टिम को मुझे लगता है वो मिलेगी। ई एफ I R की जहां तक बात है, उसके अंदर कोई भी व्यक्ति इलेक्ट्रॉनिक मीन्स से, अब वो हमें सभी विभागों को, अपना पुलिस विभाग को, हर स्टेट्स को अपना इंफ्रास्ट्रक्चर, अपनी पोर्टल्स डेवलप करने होंगे, कुछ ने कर लिए होंगे, कहीं पहले भी हैं। सीसीटीएनएस में भी प्रावधान है एक क्राइम को रिपोर्ट करने का, ऑलरेडी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का cyber crime dot G O V dot in portal है, तो वहां पर आप कर सकते हैं।
जी।
तो उस पर जो है वो अगर तीन दिन के अंदर, केवल शर्त इतनी है कि तीन दिन के अंदर वो पहुंचकर उनको सिग्नेचर करने होंगे, क्योंकि एफआईआर में सिग्नेचर मैंडेटरी है।
मैंडेटरी है। हम्म।
तो तीन दिन अंदर आएगा अगर तो वो एफआईआर में कन्वर्ट होगा, नहीं होगा तो एफआईआर में कन्वर्ट वो नहीं होगा।
नहीं होगा,
लेकिन उसमें पुलिस अधिकारियों को कोई रोक नहीं है कि वो प्राथमिक जांच करके अपना मामला आगे ना बढ़ाएं। अगर कोई सेंसिटिव प्रकरण आता है, ऐसी इंफॉर्मेशन आती है, व्यक्ति नहीं भी पहुंच पाया तीन में, तब भी उनको प्राथमिक जांच करके अपनी कार्रवाई करने से कोई रोकता नहीं है।
नहीं।
तो ये प्रावधान मुझे लगता है कुछ ना कुछ प्रोग्रेसिव है, कहीं ना कहीं विक्टिम को हेल्प करने की बात बोलती है।
बिल्कुल। आ, आपके पॉइंट्स को अगर मुझे थोड़ा सा और नटशेल में डालना पड़े तो बिल्कुल मैं यही डालूंगी कि जीरो एफआईआर यानी कि कहीं का भी मामला हो, पुलिस को तत्पर इस पर एक्ट करने का एक प्रावधान बहुत डायरेक्टली दे दिया गया है कि जीरो एफआईआर आप दर्ज करें, एटलीस्ट प्रीलिमिनरी इंक्वायरी शुरू की जाए, फिर उसके बाद आगे की कार्रवाई देखी जा सकती है। उसके बाद वीडियोग्राफी, यानी कि अगर वीडियोग्राफी किसी भी आपकी कार्रवाई की इन्वेस्टिगेशन की वीडियोग्राफी बहुत इंपॉर्टेंट है और फॉरेंसिक एक्सपर्ट्स को अब सीन पर पहुंचना बहुत जरूरी है अगर क्राइम को सात साल से ज्यादा का वक्त होगा तो। और इनफैक्ट वहां पर भी अगर फॉरेंसिक एक्सपर्ट्स भी ग्राउंड पर पहुंचते हैं तो वीडियोग्राफी करना जरूरी है ताकि ट्रांसपेरेंसी बढ़े और एविडेंस के साथ कोई भी टैंपरिंग यानी कि छेड़छाड़ ना की जा सके। सर, ये तो कुछ मेजर चेंजेस थे जिस जिसकी आपने बात की और नटशेल में आपने बहुत अच्छे से इसको एक्सप्लेन कर दिया।
एविडेंस एविडेंस एक्ट बाकी है।
लेकिन एविडेंस एक्ट पे, इंडियन एविडेंस एक्ट जिसको बदला गया है, उस पर आप पहुंचते पहुंचते मैंने आपको इंटरप्ट कर दिया, उस पर क्या मेजर चेंजेस आए हैं एविडेंस को लेकर? अगर चीजें आती हैं तो प्रोविजंस में क्या बदलाव किए गए हैं, अच्छे बदलाव किए गए हैं या बिल्कुल कॉपी पेस्ट कर दिया गया है?
देखिए, एक मेजर बदलाव जो है वो है इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस के रिलेटेड है।
हम्म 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 हम्म।
पहले जो एक सर्टिफिकेट क्या होता है कि एक प्राइमरी एविडेंस होता है, एक सेकेंडरी होता है।
जी।
अगर आप ओरिजिनल जो एविडेंस है अगर आप उसको सीज करते हैं तो that is called primary evidence.
Primary, जी।
अगर आप उसकी कॉपी सपोज करिए कोई बहुत बड़ा सिस्टम है जैसे हमारे टेलीफोन उसमें रहता है, तो वो एक कॉपी करके आपको देते हैं क्योंकि पूरा सिस्टम को नहीं लाया जा सकता।
हम्म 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 हम्म। नहीं ला जा सकता,
तो जब भी आप सेकेंडरी एक कॉपी लाते हैं उसकी, तो उसको सेकेंडरी एविडेंस बोलते हैं। तो उसके साथ एक सर्टिफिकेट की आवश्यकता होती है जिसमें ये ताकि ऑथेंटिसिटी, इंटीग्रिटी उसकी बनी रहे कि हाँ ये सिस्टम ठीक काम कर रहा था जब उसकी कॉपी की गई थी।
बनी रहे। हम्म। जी जी जी।
तो वो शर्तें कुछ रहती हैं, वो स्पेसिफाइड पहले सिक्सटी फाइव फोर में थी, बी में थी, अभी वो सिक्सटी थ्री में है। एक जो परिवर्तन उसके अंदर कि इसके अंदर एक तो जो हैश एल्गोरिथम्स लगने थे वो इसके अंदर स्पेसिफाई किए गए हैं कि तीन का उसमें उल्लेख है और दूसरा भी हो सकता है एम डी फाइव है, S H A one, S H A two five six, ये ये हैश के एल्गोरिथम्स हैं ताकि कितना भी बड़ा डेटा उसको कंसाइज करके उसको हम सेव कर लें और उसके साथ टेम्परिंग ना हो सके उसके बाद, क्यों वहीं पर फ्रीज कर दिया जाता है वो।
जी। हम्म हम्म हम्म।
तो वो उस फॉर्मेट को एक तो स्टैंडर्डाइज कर दिया गया है, स्टैंडर्डाइज कर दिया गया। अब पहले होता था एक व्यक्ति को साइन करना होता था, अभी जिसके कब्जे से जो बनाता है, जिसके कब्जे में जो ऑपरेट कर रहा है सिस्टम को, एक उसको सिग्नेचर करना है, दूसरा साइबर एक्सपर्ट को उसको काउंटर साइन या उसको भी सिग्नेचर वेरीफाई करना है कि हाँ ये हैश वैल्यू ठीक ली हुई है।
हाँ हाँ हाँ।
तो अब दो व्यक्तियों के सिग्नेचर, तो ये थोड़ा सा एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है कि आपको साइबर एक्सपर्ट से भी उसको सिग्नेचर करना है, लेकिन फॉर्मेट को थोड़ा सा लोकल लेवल पे उसको बदलते ना रहें और हैश वैल्यू लगाना कोई ना भूले, और वो पुलिस को थोड़ा सा इस मामले में अपने आप को सीखना है कि ये हैश की वैल्यू। जहाँ तक पुलिस वीडियोग्राफी करेगी तो शायद वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ई साक्ष्य का एक ऐप, ऐप बनाया है, तो उसके अंदर ऑलरेडी हैश का प्रावधान है। लेकिन जब हम कोई दूसरा साक्ष्य एकत्रित करते हैं तो तब ये जरूर पुलिस को इसका ज्ञान होना चाहिए कि ये मैंडेटरी है, इसको लेना है। तो मुझे लगता है जो, जो प्रावधान है बेसिकली जो बदलाव हुआ है, और थोड़ा सा प्राइमरी एविडेंस इलेक्ट्रॉनिक में क्या होता है उसकी थोड़ी एक्सप्लेनेशन दी हुई है, तो बदलाव एविडेंस एक्ट में ये मुझे इतने बदलाव दिखे हैं इसके अंदर।
जी। सर, अब छत्तीसगढ़ के परिप्रेक्ष्य में अगर हम जाएँ तो नक्सलिज्म के लिए आपको लगता है कि ये जो नए कानून है, क्योंकि अभी बहुत ज्यादा फोकस कर लिया गया है कि नक्सलिज्म को एंड करना, बिल्कुल तीन साल का एक टाइम पीरियड भी दे दिया गया है कि इस टाइमलाइन में नक्सलिज्म को खत्म करना है। आपको लगता है ये नई जो लॉ, नए लॉज जो लाए गए हैं, अगर छत्तीसगढ़ के परिप्रेक्ष्य में देखा जाए, आपने ऑलरेडी यूएपीए का जिक्र कर दिया है, उसको जरा और डिटेल में अगर बताएँ कि टेररिज्म से या टेररिज्म या माओइज्म में कोई हेल्प मिलेगी ये नए तीन कानून आ जाने से, और छत्तीसगढ़ को इस पर कोई रिस्पाइट मिलेगा?
आ, मेरा अनुभव ये कहता है कि जहाँ तक माओइज्म की बात है वो तो जमीन पे क्या कार्रवाई हो रही है वो ज्यादा महत्वपूर्ण है।
हाँ।
हम कितना आगे बढ़ रहे हैं, हम ऑपरेशन कैसे कर रहे हैं, जहाँ माओवादी घूमते हैं उनके मिलिट्री फॉर्मेशन घूमते हैं या दूसरे उनके जो, जो भी फॉर्मेशन हैं वो घूमते हैं, उससे हम कैसे टैकल कर रहे हैं, मुझे लगता है वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है।
जी। बिल्कुल।
कानून पहले कम नहीं था, यूएपीए एक्ट था, हमारे पास एक्सप्लोसिव एक्ट तो ऑलरेडी है क्योंकि वो एक्सप्लोजन्स का यूज़ करते हैं, ब्लास्ट करते हैं, आईडी ब्लास्ट करते हैं, तो वो कानून पहले भी थे, वो अभी भी हैं।
हाँ। ऑलरेडी है। जी जी। पहले जी।
थोड़ी सहूलियत मिल सकती है क्योंकि यूएपीए के अंदर कुछ शर्तें हैं कि आपको प्रोसिक्यूशन की अनुमति लेनी होगी, उसके अंदर वो स्क्रूटनी होती है, हालांकि वो बेहतर है, इन्वेस्टिगेशन बेहतर हो उसके लिए वो ज़रूरी है कि कोर्ट में ट्रायल में जाने से पहले वो इक्विटल ना हो और ये इंश्योर हो जाता है कि आपके पास एविडेंस पर्याप्त है, तो वो स्क्रूटनी इज ऑलवेज बेटर।
हाँ। हाँ हाँ। हाँ।
तो वो अब इसके अंदर क्योंकि वो प्रावधान नहीं है, वो इंपोर्ट डेफिनेशन इंपोर्ट की गई है, बाकी प्रावधान जो है चेक्स एंड बैलेंस वो टोटल कॉपी नहीं किए गए हैं, तो कहीं ना कहीं वो पुलिस को थोड़ा सा उसके अंदर लिवरेज मिलती है।
हाँ।
तो लेकिन जो पहला फायदा यूएपीए में इन्वेस्टिगेशन लंबी कर की जा सकती है, वन एटी डेज तक उसको किया जा सकता था, वो इसके अंदर नहीं रहेगा।
वन जी जी।
यहाँ सिक्सटी नाइन्टी डेज का जो सीआरपी जो BNSS का प्रावधान होगा वही इसके अंदर लागू होगा। इसके अंदर थोड़ा अपराधी को ये फायदा होगा कि उसके अंदर जो बेल के प्रावधान थे यूएपीए में वो ज़्यादा स्ट्रिक्ट हैं कि प्राइम एफएसआई केस होना चाहिए, कोर्ट उसको देखेगा, इसके अंदर वो नहीं रहेगा, तो इसमें जो सामान्य जमानत की सेक्शन होंगे वो इसके अंदर लग सकेंगे।
बिल्कुल। हम्म।
एक और अंतर जो मुझे लगता है कि जब हम नोटिफाई करते हैं किसी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को यूएपीए के तहत, तो उसमें दो प्रकार हैं। एक तो जो इंडिविजुअल टेररिस्ट एक्टिविटी करता है उसको सजा देने का प्रावधान, एक ऑर्गेनाइजेशन है सच, और ऑर्गेनाइजेशन को जो करने के लिए उनकी प्रॉपर्टी को अटैच करना जो ऑर्गेनाइजेशन के नाम से होगी, या उसको करने के लिए चाहे फंड लेने वाली हो उसका एक्शन होता है, वो इसके अंदर पूरी चीजें कॉपी नहीं की गई हैं।
एक ऑर्गेनाइज्ड क्राइम में आ जाता है। हाँ। हाँ हाँ। जी जी जी।
तो ये एक थोड़ा सा अंतर है। और ये ये निर्णय जो लेना है वो पुलिस अधीक्षक को लेना है कि यूएपीए में एक्शन लेना है या, तो उनको ये सब एडवांटेज डिसएडवांटेज वे करनी पड़ेगी कि किसके अंदर अनुमति देनी है, कितनी लंबी विवेचना की जरूरत है। यूएपीए में डीएसपी लेवल के अधिकारी को विवेचना करना जरूरी है, उसके लिए अरेस्ट जिसको करना है वो भी एक नोटिफिकेशन अलग की आवश्यकता होती है। इसके अंदर वो शर्तें नहीं है, तो विवेचना में थोड़ा इजी होगा, लेकिन जो चेक्स एंड बैलेंस थोड़े हैं वो कम हो जाते हैं इसके अंदर।
नहीं है।
परंतु ये माओइस्ट एक्टिविटी में इस सेक्शन को, टेररिस्ट एक्ट को उपयोग किया जा सकता है। दूसरा एक सेडिशन का 124 जो ए था उसकी जगह एक दूसरा नया सेक्शन है।
जी।
गवर्नमेंट उसके अंदर जो मेन विवाद था कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के प्रति डिसअफेक्शन,
जी।
उस चीज को हटा दिया गया।
हम्म।
मतलब पहले सब्जेक्टिविटी थोड़ी थी, अभी इट इज मोर ऑब्जेक्टिव.
जी।
तो ऑब्जेक्टिविटी में यह है कि जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जगह था, अब now it is replaced with the words like your unity and integrity of India. तो अगर इंडिया के खिलाफ आर्म्ड रेबेलियन शब्द ऐड किया गया है, चाहे वो कम्युनिकेट, चाहे वो फाइनेंशियल मीन्स से भी उसको ऐड किया गया है, इलेक्ट्रॉनिक मीन्स हैं, वो कुछ चेंजेस हैं उसके अंदर, तो थोड़ा ऑब्जेक्टिव बनाया गया है।
India जी।
तो मुझे लगता है आर्म्ड रेबेलियन, क्योंकि माओइस्ट का जो मेन एजेंडा ही है कि ओवरथ्रो करना गवर्नमेंट को यूजिंग आर्म्ड स्ट्रगल, तो वो इस सेक्शन का भी पुलिस पहले बहुत ज़्यादा उपयोग इसका नहीं होता रहा है किसी भी प्रदेश में, इसका उपयोग मुझे लगता है थोड़ा बेहतर किया जा सकता है।
जी।
Organise crime, continuous organise crime एक और नया इसके अंदर ऑफेंस है जो मकोका से जैसे मैंने बोला लिया गया है, उसका भी समय के रहते हुए, क्योंकि उसके अंदर कुछ शर्तें हैं, जब शर्तें पूरी हो जाएंगी तो उसको भी लगाया जा सकता है माउस के संदर्भ में।
जी।
तो जहां तक माउस एक्टिविटीज की बात है, हालांकि जैसे मैंने बोला फील्ड में फोर्सेस कैसे काम कर रही है वो ज़्यादा महत्वपूर्ण रहता है, कानून का इतना अंतर नहीं, क्योंकि कानून अपर्याप्त नहीं था पहले भी, आ, लेकिन जैसे मैंने बोला थोड़ा सा if and buts के साथ जो नए सेक्शंस हैं उनका बेहतर उपयोग इसके अंदर करने की कोशिश की जा सकती है।
जी। बिल्कुल, तो बिल्कुल सिस्टम जो है थोड़े से सिंप्लीफाई जरूर हुए हैं, लेकिन अभी भी काफी कॉम्प्लेक्सिटीज बनी हुई है सर। आखिरी मेरा सवाल ये होगा, क्या सिस्टम रेडी है सर? हमारे पास क्या वो मशीनरी तैयार है? क्या पुलिस ऑफिसर्स ट्रेंड हैं इस पूरे सिस्टम को समझने के लिए और अच्छे से इंप्लीमेंट कराने के लिए? ये बहुत बड़ा सवाल है सर। कानून तो आते रहते हैं, लेकिन इंप्लीमेंटेशन ऑन the ground जब आता है तब कई सारी चीजें नॉलेज के अभाव की वजह से भी डाइल्यूट हो जाती है, उनका असर भी खत्म हो जाता है। तो आपको लगता है कि सिस्टम सिर्फ ला देने से पर्याप्त नहीं होता, उसकी मशीनरी तैयार करना ज्यादा इंपॉर्टेंट है?
देखिए, दो चीजें हैं। जब मैं देख रहा हूँ काफी समय से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ट्रेनिंग करवा रही है, स्टेट गवर्नमेंट्स भी, स्टेट के पुलिस हेडक्वार्टर भी, हमारे डीजीज और बाकी अधिकारी भी ट्रेनिंग में संलिप्त है बिल्कुल। तो जहां तक नए कानून में क्या बदलाव आए हैं उसकी ट्रेनिंग मुझे लगता है चल रही है और थोड़े दिन और चलेगी, ताकि जब तक परिपक्व उसको समझ नहीं जाते तो उसमें ट्रेनिंग की कमी मुझे नहीं लगता।
हम्म।
और समझने के लिए कि ये सेक्शन 302 था अब 103 हो गया, बहुत ज्यादा दिमाग की आवश्यकता नहीं।
हाँ।
You can have a list, आप एक कंपैरेटिव लिस्ट रख सकते हैं और उसको थोड़े दिनों में आपको याद हो जाएगा।
नहीं। हम्म।
कुछ परिवर्तन हमारा crime criminal tracking network system है सीसीटीएनएस है, जिसमें हम एफआईआर लिखते हैं आजकल, क्योंकि कंप्यूटराइज्ड है सिस्टम, उसके परिवर्तन भी मुझे पता लगा है कि हो चुके हैं। तो नए सेक्शन के साथ एफआईआर दर्ज की जा सकती है, वो भी हो चुका है। अब जहां तक बात है फोरेंसिक और इलेक्ट्रॉनिक्स की, तो मुझे लगता है जो साइबर का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है और फोरेंसिक का इंफ्रास्ट्रक्चर है, उसके लिए रिसोर्सेज हैं, बजट मिलना, उनको खरीदना, एक्सपर्ट्स की भर्ती करना, इसमें समय लग सकता है।
हम्म, हम्म।
तो मुझे लगता है एक रोड मैप स्टेट पुलिस को, स्टेट गवर्नमेंट को बनाना होगा कि अगले पाँच साल में, क्योंकि उसमें पाँच साल का उल्लेख भी है कि जहां तक फोरेंसिक की बात है, तो इलेक्ट्रॉनिक्स का थोड़ा जल्दी करना होगा क्योंकि उसके अंदर मैंडेटरी चीजें हैं। तो ये सब के लिए थोड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए रिसोर्सेज को मुझे लगता है थोड़ी इन्वेस्ट और करनी होगी।
बिल्कुल सर, साइबर कहीं ना कहीं डिजिटल, जो हर हर चीज को डिजिटल करने की बात कही गई है, लेकिन डिजिटल सिस्टम को और सशक्त करने की बहुत ज्यादा जरूरत है, क्योंकि साइबर क्राइम भी बहुत ज्यादा बढ़ रहे हैं सर।
जी जी बिल्कुल, साइबर क्राइम में जैसे आप देखेंगे कुछ पुलिस स्टेशन नए बन रहे हैं हमारे यहाँ, लेकिन मुझे लगता है कि वहाँ पर जो आईओज हैं, आईओज जो होने चाहिए वो कंप्यूटर साइंस के बैकग्राउंड वाले होने चाहिए, या तो उनकी संख्या कम है, अगर है तो जो कम है वो भी उपलब्ध नहीं है, तो उनकी भर्ती होनी चाहिए कहीं ना कहीं।
हम्म। हम्म।
भर्ती हमारे लंबे समय से भर्ती नहीं हुई है, तो साइबर एक्सपर्ट्स के रूप में जो आईओज हैं उनकी भर्ती मुझे लगता है उसको प्रायोरिटी पे लेना होगा। वुमेन ऑफिसर्स के लिए इसके अंदर प्रावधान है कि एफआईआर जो है, रेप की जो एफआईआर है वो महिला पुलिस अधिकारी लेगी।
हाँ।
अगर महिला अधिकारी थान जिलों में नहीं होगी, थानों में नहीं होगी, तो एफआईआर कौन करेगा?
हम्म।
तो वो कानून केवल पर्याप्त नहीं है। वुमेन की भर्ती के लिए एक मिशन, एक ड्राइव चला के कुछ भर्ती भी मुझे लगता है। तो साइबर एक्सपर्ट्स की जो आईओज हैं उनकी भर्ती और वुमेन ऑफिसर्स की भर्ती, इसमें अगर अगर प्रोएक्टिव स्टेप नहीं लिया जाता तो फिर ये उसका पालन जो है वो उस इंटेंशन से हो नहीं पाएगा।
हो नहीं पाएगा। बिल्कुल, कुछ चीजें हैं जिसको ध्यान में रखने की जरूरत है। मशीनरी कुछ ची, कुछ चीजों को आ, कुछ चीजों में मशीनरी को सशक्त करने की जरूरत है ताकि इंप्लीमेंटेशन ऑन द ग्राउंड बिल्कुल उसी इंटेंशन से हो सके जिस इंटेंशन से इन तीन कानूनों को लाया गया है। विमेन ऑफिसर्स की बहुत ज्यादा जरूरत है क्योंकि बोला गया है कि रेप केसेस में विमेन ऑफिसर ही स्टेटमेंट दर्ज करेगी, वरना एक विमेन ऑफिसर की प्रेजेंस में स्टेटमेंट दर्ज होगा और उसमें विक्टिम के रिलेटिव का होना बहुत ज्यादा अनिवार्य कर दिया गया है। तो वो उस उस केस में क्योंकि रेप्स बहुत ही, जो एक रेप ये जो क्राइम है बहुत ज्यादा बढ़ते नंबर्स में पूरे देश भर में होता है, तो इसलिए बहुत जरूरत है विमेन ऑफिसर्स को इंडक्ट करने की। उसके साथ साथ हर एक चीज को डिजिटल करने की बात कही गई है, इलेक्ट्रॉनिकली समन भी किया जा सकता है और हर एक चीज को डिजिटली ट्रैक भी किया जा सकता है। तो इसीलिए सशक्त डिजिटल सिस्टम को मेक मेक इन इंडिया और डिजिटल इंडिया के तहत जो डिजिटल सिस्टम है उसको सशक्त, जो शुरुआत जरूर हुई है लेकिन सशक्त करने की बहुत ज्यादा जरूरत है क्योंकि बहुत ज्यादा डिजिटाइजेशन भी अगर होगा तो वो सिस्टम को स्ट्रांग करने की बहुत ज्यादा जरूरत जाहिर सी बात है पड़ेगी। आज के लिए बस इतना ही। मैं सुमी केवल पटेल विदा लेती हूँ वीडियो जर्नलिस्ट राघवेंद्र पांडे के साथ। नमस्कार, जय जोहार।